जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडलो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों, कल से आप सभी को पता है ssc gd के फॉर्म बंद हो गए हैं। उसके बाद से कुछ नोटिस वायरल हो रहे हैं, क्या उनकी असली सच्चाई है? एग्जाम डेट पोस्टपोन का भी वो नोटिस है, जिनमें से एक मैंने यहाँ पर भी लगाया है, आप सभी के पास में आ गया। और कल रात से लेके अभी तक मेरे पास में लगभग हजार से ज्यादा बच्चों ने भेज दिए वो नोटिस, व्हाट्सएप ग्रुपों में, टेलीग्राम पर, जितने भी माध्यम है उनकी वजह से। और कल मैं जब लाइव क्लास ले रहा था तभी भी यही बात चल रही थी कि सर एग्जाम डेट बढ़ेगी क्या या फॉर्म भरने की तिथि बढ़ेगी, क्योंकि काफी सारे आप सभी को पता है पिछले तीन दिन से पिछले तीन दिन से एसएससी की जो वेबसाइट है वो बिल्कुल सही से वर्किंग नहीं कर रही है। बहुत सारे बच्चे फॉर्म भरने से वंचित हो गए हैं और जो बहुत परेशान हो रखे हैं अभी इस समय, दुखी हो रखे हैं। हमारा भी मन दुखी होता है, लेकिन हमने पहले ही बताया था कि स्पेशली ssc gd ने भी 10 दिन पहले अपडेट डाली थी कि एग्जाम डेट नहीं बढ़ी जाएगी। जिन भी बच्चों ने फॉर्म नहीं भरे हैं आप जल्दी से अपने फॉर्म कंप्लीट कर लीजिए। मैंने भी बोला था बहुत सारे बच्चे उस दिन जब मैं लाइव लिया था स्पेशली फॉर्म के लिए कि ध्यान रखना एसएससी ने पिछली बार भी फॉर्म की डेट नहीं बढ़ाई थी तो इस बार बढ़ाएगी क्या। अब बात करते हैं इसकी कि ये इसकी असली सच्चाई क्या है। ध्यान रखना लाडलो, सबसे पहले आप देखिए कि इस अभी एक नोटिस वायरल हो रहा है, आपने देखा होगा इसमें क्या लिखा हुआ है। ध्यान से अगर आप देखोगे इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है क्या कि दस बारह, दस बारह दो हजार बाईस से उन्नीस एक दो हजार बाईस तक फॉर्म भरे जाएंगे। ठीक है, ये यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि दस बारह, दस बारह दो हजार बाईस से उन्नीस एक यानी उन्नीस जनवरी दो हजार तेईस तक फॉर्म भरे जाएंगे। दूसरा, इसमें जो एग्जाम का महीना लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है मार्च 2023। अब इसमें परेशानी उन बच्चों को हो रहा है जिन्होंने पहले ये नोटिफिकेशन नहीं देखी। आपको मैं बता दूं, अभी जो ये नोटिफिकेशन आई थी ssc gd की 29 को, उससे पहले एसएससी का शेड्यूल ये था। ठीक है, पहली नोटिफिकेशन है एसएससी की जिसने ssc gd उसके अनुसार दिसंबर में आने वाली थी। आप कई बच्चों को पता है कि ssc gd की वैकेंसी कब आने वाली थी, 10 दिसंबर को आने वाली थी। 10 दिसंबर को ये वैकेंसी आने के बाद 19 जनवरी तक फॉर्म भरे जाने वाले थे और मार्च में एग्जाम था। ये उसका शेड्यूल है। साथ ही एक एग्जामिनेशन कैलेंडर भी वायरल कर रहे हैं, इसमें देखो constable GD armed police force SSC GD 10 दिसंबर से 19 एक तक फॉर्म भरे जाएंगे, मार्च अप्रैल में एग्जाम। ये कौन सा है? ये पहले का कैलेंडर है। जब कब का है ये कैलेंडर? जब ssc gd की वैकेंसी 10 दिसंबर को आने वाली थी, 10 दिसंबर 2022 को आने वाली थी लाडलो। लेकिन आप सभी को पता है कि दिसंबर में नहीं आके अक्टूबर में ही ये वैकेंसी आ गई है, इसके फॉर्म शुरू हो गए। तो अक्टूबर से नवंबर आपको लास्ट डेट दी हुई थी और अब आपका एग्जाम आप सभी को पता है 10 जनवरी से शुरू होगा। ठीक है, तो ये जो नोटिफिकेशन है ये आज से कम से कम 2 महीने पहले की पुरानी ओल्ड एग्जाम कैलेंडर है और एसएससी के कैलेंडरों में बदलाव होता रहता है। इससे पहले वाला आप अगर कैलेंडर देखोगे तो उसमें Delhi Police का जो एग्जाम है वो ssc gd से पहले था।
पहले ऐसा था कि Delhi Police का एग्जाम होना था मार्च अप्रैल में और ssc gd का था मई जून में, लेकिन उसको चेंज करके मार्च में ssc gd का किया गया था और अप्रैल मई में Delhi Police का। बाद में इसको और चेंज करके लास्ट में क्या किया गया था, ssc gd की जो वैकेंसी है वो कब निकाल दी गई थी लाडलो, अक्टूबर में निकाल दी है, जो कि ओरिजिनल अभी आपने फॉर्म भर लिए। अब इसके अनुसार तो जो आपने देख रहे हैं आप नोटिस, पता नहीं क्यों इन बच्चों को पता नहीं है, जिन बच्चों के फॉर्म नहीं भरे हैं एक तो वो परेशान हो रहे हैं या जिनकी तैयारी नहीं है वो परेशान हो रहे हैं। ध्यान रखना आपका एग्जाम 10 जनवरी से ही स्टार्ट होगा, ये सत्यता है। 10 जनवरी 2023 से आपका एग्जाम 14 फरवरी 2023 तक चलेगा, इसमें कोई भी बदलाव नहीं है। और किसी भी प्रकार के नोटिफिकेशन को सच मान मत मानना, बहुत सारे बच्चे इसको एडिट करके भी इनमें बदलाव कर देते हैं, नई नई नोटिफिकेशन बनाते रहते हैं, उन पे आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, क्योंकि बच्चों क्रिएटिविटी अपनी कुछ वीडियो चलाने के लिए यूट्यूबर कर लेते हैं ऐसा काम, लेकिन ये बिल्कुल सत्य नहीं है। जबकि ये नोटिफिकेशन ये किसी की बनाई हुई नहीं है, वास्तविक नोटिफिकेशन है। यानी इससे पहले वाले नोटिफिकेशन में क्या था कि 10 दिसंबर को वैकेंसी आनी थी और 19 जनवरी तक फॉर्म भरे जाने थे और मार्च में एग्जाम का शेड्यूल था, लेकिन ये वैकेंसी अचानक आप सभी को पता अचानक अक्टूबर में ही आ गई, अपने समय से पहले आ गई और उसके फॉर्म नवंबर लास्ट डेट थी। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आप सभी का ये है कि सर फॉर्म भरने की डेट बढ़ेगी या नहीं। देखो इस बार ऐसा है कि सभी लोग आवाज़ तो बहुत उठा रहे हैं कि फॉर्म की डेट बढ़नी चाहिए, क्योंकि पिछले 3 दिन एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसने वर्किंग सही से नहीं की है। वो हर बार भी ऐसा ही होता है, क्रैश हो जाती है वैकेंसी जब ज़्यादा ही फॉर्म फिल होते हैं। तो मांग सभी कर रहे हैं, लेकिन होता है क्या, इस बार थोड़ी सी उम्मीद इसलिए है क्योंकि उन्होंने बीच में पोस्ट ऐड की है, वो एक उम्मीद का जरिया है, उसके अलावा कोई उम्मीद नहीं है कि ssc GD कभी भी फॉर्म की डेट बढ़ाती है। इस बार उन्होंने अंतिम समय में क्या किया है, पोस्ट ऐड की है। हो सकता है कि एक दो दिन और बीच में वो साइट को ओपन कर दें जिन बच्चों के फॉर्म नहीं भरे उनके लिए, क्योंकि अभी रोजगार मेला चल रहा है मोदी जी का, तो हो सकता है कुछ नरम दिल दिखा दे सरकार। और मांग जहां तक चल रही है सभी के सभी इसके लिए आवाज़ उठा रहे हैं कि जल्दी से जल्दी थोड़ा सा डेट देनी चाहिए। बहुत सारे बच्चे फॉर्म भरे बिना रह गए हैं। अब बच्चे तो वही रहे हैं ये जिन्होंने पहले ध्यान, गलती आपकी खुद की है, क्योंकि वो तो एग्जाम डेट एक महीने पहले बता दिए थे, अब आपने क्यों नहीं भरा, ये आपकी लापरवाही। आपको इस बात के बारे में सोचना चाहिए। और हाँ, कोशिश ज़रूर करेंगे, हम भी कोशिश करेंगे, जैसे ट्विटर अभियान चला रहे हैं एग्ज़ाम डेट बढ़ाने के लिए, तो उनमें सब में भाग लेकर आप सबका सहयोग करके हम कोशिश ज़रूर करेंगे कि एग्ज़ाम की जो फॉर्म भरने की तिथि है उसमें 2-4 दिन और बढ़ाया जाए, ताकि जो बच्चे रह गए हैं उनको भी मौका ज़रूर मिले। लाडलो, जय हिंद, जय भारत।